Hello everyone, welcome to MedJeee Exam channel. अभी अभी IIT and NEET entrance exam को लेकर एक ब्रेकिंग न्यूज आई है और ये बहुत ही ज्यादा रिलीफ वाली न्यूज है, राहत भरी न्यूज है सारे स्टूडेंट्स के लिए। थोड़ी देर पहले ही राज्यसभा एमपी और यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके बीजेपी के नेता डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी जी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करके बताया था कि उन्होंने एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है और एजुकेशन मिनिस्टर को भी ये कन्वे किया है कि neet के exams दिवाली के बाद कंडक्ट कराए जाने चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें काफी सारे स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट आई इस मामले में इंटरवीन करने के लिए, एंड जबकि supremecourt अपना फैसला सुना चुका है, फिर भी वो पूरी कोशिश करेंगे अपनी तरफ से। उन्होंने ये भी क्लैरिफाई किया कि neet, JEE और बाकी सिमिलर एंट्रेंस exams की पोस्टपोनमेंट की बात वो रखेंगे इस इमरजेंसी मीटिंग में। इस पे जगदीश शेट्टी ने मीटिंग की फोटोज भी शेयर की और बताया कि डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने यूनियन एचआरडी मिनिस्टर से बात कर ली है neet और JEE exams को दिवाली के बाद कंडक्ट कराने के लिए, क्योंकि कंट्री में कोविड के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं एंड गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की कि वो supremecourt से अर्जेंट बेसिस पे क्लैरिफिकेशन ले। एंड अभी-अभी डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने फिर से रीट्वीट किया और बताया कि उन्होंने मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन के आगे अपना ये सुझाव रख दिया है कि exams को दिवाली के बाद कंडक्ट कराया जाना चाहिए। इसमें उन्होंने ये भी क्लियर किया कि supremecourt का ऑर्डर कोई आखिरी फैसला नहीं है, क्योंकि supremecourt ने ये फैसला गवर्नमेंट पर छोड़ा है कि गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि exams को कब कंडक्ट कराना चाहिए। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने यह भी कहा कि वो एक अर्जेंट लेटर लिखेंगे प्राइम मिनिस्टर को अभी के अभी। मैं लीजिए, डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी जी ने लेटर लिख दिया है और भेज भी दिया है प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी को। इस लेटर में उन्होंने लिखा है कि ये एक अर्जेंट लेटर है उस ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग जो उन्हें देश के अलग-अलग हिस्सों से मिली है। उन्होंने बताया कि अभी देश का इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरह से रेडी नहीं है neet, आईआईटी और बाकी एंट्रेंस exams कंडक्ट कराने के लिए। इसमें उन्होंने बॉम्बे सिटी का एग्जाम्पल दिया, जहां उन्होंने बताया कि वहां कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं है एंड स्टूडेंट्स को 20 से 30 किलोमीटर दूर एग्जाम सेंटर तक जाना है, जो कि फिजिबल नहीं होगा ऐसी कंडीशंस में। और भी काफी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस लेटर में उन्होंने लिखे, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी जी को तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि वो इस लड़ाई में स्टूडेंट्स का साथ दे रहे हैं और लगातार ऐसे स्टेप्स ले रहे हैं। And I would also like to thank you to those students and people जिन्होंने ट्विटर पे, फेसबुक पे और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपने व्यू पॉइंट्स शेयर किए।
प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में कॉल भी की, ऐसी काफी सारी रिकॉर्डिंग भी सामने आई जिसमें जो NEET and JEE aspirants हैं उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में कॉल करके अपने व्यू पॉइंट्स रखे और पीएम को कई लेटर्स लिखे गए। काफी स्टूडेंट्स ने अपने स्टेट के चीफ मिनिस्टर्स को भी लेटर लिखे। हमारे MedJee Exam चैनल के सभी टीचर्स ने और बाकी मेंबर्स ने भी लेटर लिखे हैं अपने अपने स्टेट की गवर्नमेंट को। मैं आप सभी के साथ ये ईमेल आईडीज भी शेयर कर रहा हूं आपके स्टेट्स के सीएम की, और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप भी अपने व्यू पॉइंट लिखकर अपनी गवर्नमेंट को भेजें और इस मुहिम का हिस्सा बनें। स्क्रीन पर जो वेबसाइट लिखी हुई है, इस वेबसाइट पर आपको सभी स्टेट्स के सीएम की ईमेल आईडी और उनके ऑफिस के फोन नंबर मिल जाएंगे। स्टूडेंट्स, हम इस न्यूज के साथ लगातार जुड़े हुए हैं और अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि exams postpone हो, क्योंकि यही जरूरी भी है स्टूडेंट्स की सेफ्टी के लिए। हम ऐसे ही आपके लिए सारी लेटेस्ट न्यूज लाते रहेंगे। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो भी कर सकते हैं इन सभी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप चेक कर लीजिए। आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कीजिए for latest updates. Thank you very much for watching.